कोलकाता का आरजीकर मेडिकल कॉलेज, ये वो कॉलेज जहां पर एक महिला डॉक्टर के साथ जघन्य अपराध किया गया, रेप की गई और उसके बाद हत्या कर दी गई। बता दें आपको, इसके बाद आरोपी संजय रॉय से लगातार पूछताछ की जा रही है। पहले तो उसने गुनाह को कबूल किया, लेकिन अब पॉलीग्राफी टेस्ट में उसने कई अहम खुलासे किए। अब वो मुकर रहा है। संजय रॉय ने कहा है कि उसे फंसाया जा रहा है, उसने ये सब कुछ नहीं किया है। तो क्या कुछ आखिर संजय रॉय कह रहा है, क्या पॉलीग्राफी टेस्ट में सामने निकल कर आया है, वो आपको आगे इस वीडियो में बताते हैं। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में रेप और मर्डर का शिकार हुई लेडी डॉक्टर को न्याय दिलाने की मांग को लेकर पूरे देश में बवाल हो रहा है। वहीं आरोपी संजय रॉय ने पॉलीग्राफी टेस्ट में नया खुलासा किया है। संजय रॉय ने इस पूरे मामले में अपने शामिल होने से इनकार किया। उसने दावा किया कि लेडी डॉक्टर की लाश को देखने के बाद वो अस्पताल के सेमिनार हॉल से भाग गया था। इससे पहले पूरे मामले की शुरुआत में कोलकाता पुलिस के सिविक वॉलंटियर संजय रॉय ने 10 अगस्त को अरेस्ट होने के बाद अपना अपराध कबूल कर लिया था। हालांकि हाल ही में उसने यू टर्न लिया और दावा किया कि उसे फंसाया जा रहा है, वो निर्दोष है। संजय रॉय का 25 अगस्त को कोलकाता की प्रेसिडेंसी सेंट्रल जेल में पॉलीग्राफी टेस्ट कराया गया, जहां वो बंद है। हालांकि पॉलीग्राफी रिपोर्ट अदालत में सबूत के तौर पर कबूल नहीं की जाती है। बता दें आपको, एक रिपोर्ट के मुताबिक सूत्रों ने बताया कि संजय रॉय से पॉलीग्राफी टेस्ट के दौरान सीबीआई ने 10 सवाल पूछे थे। पॉलीग्राफी टेस्ट के दौरान सीबीआई के जांच अधिकारी के साथ 3 पॉलीग्राफी एक्सपर्ट मौके पर मौजूद थे। सूत्रों ने बताया कि रेप और हत्या के आरोपी ने दावा किया कि जब उसने पीड़िता को देखा तो वो पहले ही मर चुकी थी। इसके बाद वो डर के मारे वहां से भाग गया। संजय रॉय ने कई बार बयान बदला। सूत्रों ने बताया कि जांच के दौरान संजय रॉय ने सीबीआई से कहा कि मैंने हत्या नहीं की, मैं शव को देखने के बाद सेमिनार हॉल से भाग गया। हालांकि कथित तौर पर झूठ पकड़ने वाली जांच में संजय रॉय के कई झूठे और अविश्वसनीय जवाब मिले। सीसीटीवी फुटेज में रॉय को अस्पताल के सेमिनार हॉल में घुसते हुए दिखाया गया था। वहीं पर लेडी डॉक्टर का शव मिला था। शव के पास रॉय का एक ब्लूटूथ डिवाइस भी मिला था। रॉय ने सियालदह में एसीजेएम की अदालत के सामने भी इसी तरीके के दावे किए थे, जिसमें कहा गया था कि उसने अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए पॉलीग्राफी टेस्ट के लिए रजामंदी दी थी। संजय रॉय की वकील कविता सरकार ने कहा कि सीबीआई अभी तक कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सकी है, उन्हें जांच करने और अपराध साबित करने दें। सूत्रों ने बताया कि आरोपी घटना से पहले उत्तरी कोलकाता के रेड लाइट एरिया सोनागाछी गया था। उसने शराब भी पी थी। पुलिस ने यह भी कहा है कि रॉय को पॉर्न देखने की लत थी। बहरहाल इस घटना से पूरे देश में बड़े पैमाने पर गुस्सा फैला हुआ है, जिसके बाद देश भर में विरोध प्रदर्शन हुए। अस्पतालों में सुरक्षा की मांग को लेकर के देश भर के डॉक्टर भी हड़ताल पर चले गए थे।